हेवीवन वेलकम बेक टो माई चैनल पकवान आज हम बनाएंगे पीजा जो बिल्कुल बेकरी स्टाइल है और इसे बनाने में काफी कम समय लगेगा तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं यहां मैंने पाथ चला संगी कलिया एक कटावा प्याच दो कटेवे टामाटर लिये हैं पास से चे कश्मीरी लाल मिर्च अब इसमें ग्लास पानी डाल देंगे और इसे ढखकर पकाएंगे 15 मिन के लिए 15 मिन बाद हम देखते हैं यह अच्छे से पक चुका है अब गेज की फ्लेम ओफ कर देंगे और इसे ढखकर छोड़ देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए अभी ठंडा हो चुका है अब इसे हम पीस लेंगे यह हम पीजा सोस बना रहे हैं यह काफी आसाने बनाना अब इसे अब करेंगे अब इसमें डालेंगे नमक लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चमच चीली डालेंगे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें चीली फ्लेक्स और ओरीगेनों डालेंगे एक चमच और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे तब तक पकाएंगे जब तक यह थीक ना हो जाए अब आप देख सकते ही थीक हो चुका है यह तयार है यह हमेने वेजिटेबस लिए शिमला मेर्ज प्याज और अब पीजा बेस लेंगे और इस पर बटर लगाएंगे चारो तरफ अच्छे से अब इस पर पीजा सोस फेलाएंगे चारो तरफ इस अच्छे से फेला देंगे पूरे पीजा बेस पर अब हम इस पर चीज स्प्रेड करेंगे यह मैंने मौजरेला चीज यूज किया है अब अब इस पर हम जो वेजिटेबल से वो रखते जाएंगे आप इसमें बनीर भी यूज़ कर सकते हैं टॉपिंग के लिए यहां मैंने वेजिटेबल से यूज़ किये अब वापस थोड़ा चीज़ी स्प्रेड करेंगे अब इसे प्री हीटेड होवर में बेक करेंगे 200 डिग्री सेल्सियस पर पाच मिनट के लिए और लीजिये त्यार है हमारा पीजा आप देख सकते हैं यह देखने में काफी स्वादिश लग रहा है खाने में तो और भी ज्यादा डिलिशेस लगेगा अब इस पर हम चिली फ्ल सारे हमारा पीजा जिस हमने घर पर ही बनाया और यह बिल्कुल बेकरी जैसा लगेगा खाने में अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आयो तो विडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद